और बात करते हैं राजधानी दिली की जोहाँ पर सालों बाद धमाके की ऐसी सासिस रची गई है जाट एजिंसियों को मूचा समालना पड़ा और एक धमाका ने न सिर्फ लोगों की कान फार दिये बलकि पुलिस से लेकर के सरकार तक को अलट कर दिया है हाला कि देखिए गनीमत की बात ही रही कि जानमाल का कोई नुकसान इस धमाके की वज़ा से नहीं हुआ लेकिन छुट्टी के दिन हुए इस धमाके की वज़ा से तमाम सवाल जो है वो खड़े हो रहे हैं प्रेपोर्ट में देखिए इस वक्त मैं धमाके की जगह के पास में एक बिल्डिंग है और उसके मैं थर्ड फ्लोर पर मौजूद हूँ जहाँ आप देख सकते हैं कि धमाके की वज़ा से उसकी इंटेंसिटी कितनी हाई रही होगी जोड़ दर धमाका और हर कोई दहल गया 17 सेकंड के इस वीडियो में साफ दिख रहा है बलास्ट होते ही इलाका थर्रा उठा लोग सहम गए यहां तक कि जिस CCTV में यह तस्वीर खैद हुई वो CCTV भी धमाके की गुच से नीचे आगी जा और धमाके वाली जगह पर बड़ा गड़ा हो गया आसपास खड़ी गाडियों के शीशे तूट गए और बिल्डिंग्स की दिवारों में दरारे आ गई इस वक्त मैं धमाके के जगह के पास में एक बिल्डिंग है और उसके मैं थर्ड फ्लोर पर मौजूद हूँ जहाँ आप देख सकते हैं कि धमाके की वज़ा से उसके इंटेंसिटी कितनी हाई रही होगी कि देखे ये पूरा शीशा जो है वो बिखर चुका है जो टाइस लगे थे वो बिखरा हुआ है और ये देखे कि वार्शू किस तरीके से शती घरस्त हुआ है इसके ठीक उपर के च्छत है उसके दिवार में भी दरारे आई है रोहिडी का ये वही इलाका है जहां हुए धमाके की गूच से पूरी दिल्ली हिल गई जोरदार धमाके के बाद यहां सब कुछ तहस नहस हो गया स्कूल के दीवार के सामने बनी एक भी दुकान नहीं बची जिसमें नुखसान नहुआ हो इस दोरान मौके पर जुटे लोग समझ भी नहीं सके की आखिर धमाका हुआ तो हुआ कैसे लेकिन जब मौके पर एनसजी की टीम पहुँची और साजो सामान के साथ इन्वेस्टिगेशन शुरू हुई तब लोगों को समझ में आ गया की मामला कितना गंभीर है धमाके के कुछ देर के अंदर दिल्ली पुलिस और सी आर पिएफ ने पूरे इलाके को अपने खब्जे में ले लिया एनसजी आईबी और एनाईए की टीम घटना की जांत में जुट गई एनसजी के कमांडों ने मोर्चा संभाला और चप्पे चप्पी की जांच की गई सुतरों के मताबग सी आर पिएफ स्कूल के बाहर हुए धमाकी की जांच मल्टिपल एजनसियां कर रही है सुतरों के मताबग सुरक्षा एजन्सियां और दिल्ली पुलिस को एक टेलीग्राम पोस्ट हाथ लगी है जिसमें दिल्ली ब्लास्ट का वीडियो शेयर किया गया और खालिस्तान के वारे में लिखा गया है जिसके बाद सुरक्षा एजिंसियां इस पोस्ट की तफ्तीश में जुट गई है दूसरी और टेरर अंगल के साथ ही नकसली अंगल से भी बलास्ट की जाच की जा रही है क्यूंकि नकसलीयों के खिलाफ तमाम आपरेशन को सीर पीफ की टीम ही अंजाम देती है देश का दिल दिली को देहलाने की साथिश भले ही नाकाम रही लेकिन धमाकी की गूँज अपने पीछे कई बड़े सवाल भी छोड़ गई